ssc gd 2021 कैसे आए मेरे नंबर? math में 25 में 25 आए थे, रीजनिंग में 25 में 25 आए थे, कैसे आए थे, ठीक है। मतलब किन बुक से पढ़े, क्या क्या चीज़ें करी, क्या हमने कैटेगरी अपनाई थी, मतलब क्या स्ट्रेटजी थी पूरी पढ़ने पढ़नी, तो कंप्लीट एनालिसिस आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो तब तक के लिए कंटिन्यू बने रहिए। चलिए करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट।
Audio Jungle.
तो अगर हम बात करें ssc gd 2023 की, तो देखो भाई वैकेंसी आने वाली है ssc gd की 2023 की। नोटिस निकला हुआ है और जो कैलेंडर है, कैलेंडर के अंदर आपको ssc gd 2023 की वैकेंसी दिखाई गई है, अनाउंस की गई है बाकायदा। 10 दिसंबर से इसके फॉर्म अनाउंस होंगे। कब से? 10 दिसंबर से, ठीक। एग्जाम कब होगा? तो एग्जाम होगा आपका कब? मार्च और अप्रैल के बीच, मार्च और अप्रैल में, तो मार्च ही मान लो आप। तो दिसंबर से अगर मार्च तक का सफर देखा जाए तो 4 महीने का आपका समय है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च। और एक महीना भी आपके पास क्या है कि एक महीना आपके पास अभी नवंबर का है। तो अगर देखा जाए पूरी भर्ती के लिए, पूरी भर्ती के लिए कितने 5 महीने का समय है, कितने समय है? 5 महीने का। और सब्जेक्ट आपके पास कितने हैं? तो समय तो 5 महीने का है, सब्जेक्ट आपके पास कितने हैं भाई? 4 सब्जेक्ट, ठीक। 4 सब्जेक्ट 5 महीने कैसे कवर करेंगे ताकि स्कोर निकले कितना? math में निकलना चाहिए 25 में 25, रीजनिंग में निकलना चाहिए 25 में है 25, 50 हुए यहाँ से, प्लस हिंदी भी आपके 25 में 25 निकलने चाहिए, 25 या 75। और जीएस अगर आप कर दो 15 से 20 नंबर की, 15 से 20 नंबर की, तो 75 और 20 होते हैं कितने? 95 नंबर। कट कुटा के कितने बचो आपके? 90 तक का स्कोर अगर बच गया तो आप क्या करोगे, आपको मिलने वाली है एसएसएफ की पोस्ट। क्लियर है? अब कैसा रहा मेरा स्कोर ssc gd 2021? तो देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं अपने बारे में, मेरा नाम शुभम है और मैं 2019 का भी मैंने ssc gd qualify किया था और 2021 का भी मेरा ssc gd qualify है। मैं फिजिकल प्लस मेडिकल merit दोनों में क्या है कि क्वालिफाई कर चुका हूँ। अब इंतजार है बस final merit का। कितना स्कोर मेरा बना? तो भाई math में तो आए थे 25 में से 25। कैसा आए थे, कौन सी बुक से पढ़ रहा था, क्या स्ट्रेटजी थी, पूरी कंप्लीट आपको एनालिसिस में बताने वाला हूँ। रीजनिंग में भी 25 में से 25 आए थे। तो अगर हम बात करें कि कैसे, how is possible, ऐसा कैसे आ सकता है, क्या हम भी ला सकते हैं 25 25? हाँ ला सके, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बस क्या है कि टारगेट होना चाहिए किस चीज़ के लिए आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। क्या आप पढ़ पाओगे, 5 महीने तक लगातार समय दे पाओगे? ठीक है, एक महीने में सिलेक्शन नहीं निकलता या एक दिन में नहीं निकलता, लेकिन अगर तैयारी कंटिन्यू करोगे तो भाई एक दिन जरूर निकलता है। ठीक, अब बात करते हैं math की, कौन सी बुक से हम पढ़ रहे थे ताकि 25 में 25 आ जाए। तो बुक कौन सी आपको यूज करनी है ssc gd के लिए, तो सबसे बेस्ट बुक आपके सामने लेकर आ रहा हूं मैं। तो अगर स्पेशल एसएससी की बात करेंगे तो स्पेशल एसएससी के लिए जीडी लेवल की मैं बात करूँ तो जीडी लेवल में एसडी यादव की ये बुक है। टोटल आपको एसएससी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इसके अंदर मिलने वाले हैं। इसके जो राइटर है आपके, तो एसडी यादव सत्यम है इसके राइटर, और शारदा इनका क्या है, पब्लिकेशन है। मार्केट में आपको ये कितने की मिलने वाली है, तो तीन सौ, साढ़े तीन सौ यानी कि तीन सौ अस्सी रुपये की आपको ये मार्केट में मिल जाएगी। कितने की मिलने वाली है, तीन सौ अस्सी की, ठीक है। अगर हम बात करेंगे इसकी, तो इसके अंदर आपको एवरी चैप्टर टाइप वाइज मिलना है। तो math के लिए आप प्रयोग करेंगे कौन से, एस डी यादव। क्लियर है, ये तो बात हुई math की। math क्लियर है, कौन सी बुक होगी, एस डी यादव। तो अगर बात करी जाए रीजनिंग की, तो रीजनिंग देखो क्या है यहाँ पे। रीजनिंग के अंदर रीजनिंग आपकी 25 क्वेश्चन की आने वाली है। रीजनिंग कितने की आएगी, 25 क्वेश्चन की आने वाली है, ठीक। तो रीजनिंग की किस बुक से स्टडी करोगे, तो भाई रीजनिंग की कोई भी बुक ले आप एसएससी की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जिसमें क्या हो, एसएससी की बुक लेनी है। रीजनिंग की कोई भी जिसमें क्या हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको मिल जाए, ठीक है। तो ये तो बात हुई रीजनिंग की। अब रीजनिंग के बाद अगर बात करते हैं हम जीएस की, तो जीएस देखो बहुत ही खास है। जीएस क्या है, बहुत ही खास है, क्योंकि जीएस में लड़कों के 25 क्वेश्चन में से बाहर मतलब 25 में से स्कोर करना बहुत दिक्कत आती है। तो अगर हम बात करेंगे जीएस, तो जीएस होती है दो पार्ट में डिवाइड। कौन कौन से दो पार्ट है, एक तो आपके करंट अफेयर्स में डिवाइड होगी, दूसरी होगी आपकी स्टैटिक जीके, जिसमें संविधान हो गया, भूगोल हो गया, इतिहास हो गया, और भी बहुत सारे अदर टॉपिक हो गए, ठीक। तो अगर इस जीएस की हम बात करेंगे तो जीएस को कैसे पढ़े, तो सबसे पहले अगर जीएस की बात करते हैं तो जीएस में आपको करंट अफेयर्स तो पढ़नी है कहाँ से, करंट अफेयर तो पढ़नी है कहाँ से, तो आपके पास एक स्पीडी की बुक आएगी, करंट अफेयर्स की एक बुक आती है स्पीडी की, मात्र सौ या एक सौ बीस रुपए की आपको मार्केट में मिलने वाली है। स्पीडी से करंट अफेयर्स आपकी क्या है, कवर हो जाएगी, क्लियर है। तो करंट अफेयर तो हुई कवर स्पीडी से। उसके बाद अगर बात करेंगे अदर जीएस कहाँ से पढ़ी जाए, तो एक बहुत अच्छी बुक आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, बहुत ही बेहतरीन बुक आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, जिससे क्या है कि जीएस की समस्या ssc gd में खत्म हो जाएगी। सभी सब्जेक्ट आपको इस बुक में मिलने वाले हैं। बुक का नाम क्या है आपका, तो बुक है आपकी एनसीईआरटी सार संग्रह, और राइटर है इसके कौन, महेश कुमार बर्नवाल। मिक्स जीएस की है, कॉस्मोक्स प्रकाशन है। मार्केट में आपको तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये की ये मिलने वाली है। वो डिपेंड करता है सेलर के ऊपर कि आपको कितने की वो प्रोवाइड कराएगा। इसका जो एमआरपी रेट है वो चार सौ अस्सी रुपये इस पर लिखा गया है, ठीक। तो ये तो हुई एनसीईआरटी की। इसके अंदर क्या है कि एनसीईआरटी जीएस के अंदर अगर बात करेंगे, इसमें आपको सभी सब्जेक्ट मिलने वाले कौन कौन से, भारतीय राज व्यवस्था यानी कि संविधान आपको मिल जाएगा, और भूगोल भी आपको मिल जाएगा। भूगोल के बाद आपको विश्व का भूगोल भी मिलेगा, और पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन मिलने वाले हैं। भौतिक विज्ञान आपको इसमें मिल जाएगा, रसायन विज्ञान मिलेगा और जीव विज्ञान। उसके बाद इतिहास तीनों मिल जाएंगे, और भारतीय अर्थव्यवस्था, कंप्यूटर और आधुनिक भारत यानी कि पुरस्कार वगैरह, मतलब सभी चीज़ें आपको इसके अंदर मिलने वाली है। बहुत ही बेहतरीन बुक है मेरे अनुसार।
मैं आपको इसके लिए बहुत सोच समझ के सजेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप क्या है कि जीएस इससे पढ़िएगा। उसके बाद जीएस हुई, जीएस के बाद है हिंदी। अब हिंदी के लिए एक बुक ऐसी बताऊंगा कि क्वेश्चन आराम से रहेंगे। लूसेंट तो सभी पढ़े, छोटा लूसेंट नहीं पढ़नी, लूसेंट नहीं पढ़नी, आपको छोटा राइटर उठाना है। छोटे राइटर कंटेंट ज़्यादा देंगे आपको, बढ़िया कंटेंट देंगे। तो राइटर का नाम क्या बता रहा हूँ मैं, तो राज राजपाल सिंह, राजपाल सिंह की एक बुक है हिंदी की, बहुत अच्छी इन्होंने इसमें लिखे हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चन आपको मिलने वाले, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मिलेंगे। बहुत अच्छी बुक मैं आपके लिए सजेस्ट कर रहा हूँ, इससे हिंदी पढ़ लो, कभी भी मार नहीं खाने वाले। उसके बाद जीएस होगी, हिंदी होगी। तो देखो अगर math आप इस बुक से पढ़ते हो और मैं math की वीडियो आपको इस बुक का सॉल्यूशन हमारे चैनल पर मिलेगा, इस बुक का एवरी टॉपिक आपको हमारे चैनल पर मिलने वाला है। एक math की अलग से प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है, आप जा करके चैनल पर विजिट करिए और उसे देख सकते हो। एक एक सवाल आपको पूरा सॉल्यूशन इस बुक का मिलने वाला है चैनल पे। तो math में तो आएंगे भाई 25 में से 25, अगर आप इससे तैयारी करते हो, फुल गारंटी हमारी। रीजनिंग अगर थोड़ी भी पढ़ोगे तो 25 के 25 क्वेश्चन आपके यहाँ पर लग जाते हैं। और रीजनिंग के मेन मेन टॉपिक आपको क्या है चैनल पर वीडियो मिल जाएगी। चैनल को कंटिन्यू विजिट करना है 2023 तक, जब तक सिलेक्शन ना हो जाए, ठीक। और सिलेक्शन है गारंटी, अगर गाइडेंस अच्छी रही तो सिलेक्शन निकलता है भाई। सिलेक्शन पढ़ने से निकलता, सिलेक्शन निकलता है क्या पढ़ना उससे निकलता है, किस बुक से पढ़नी, बेस्ट स्ट्रेटजी क्या रहेगी। हिंदी आराम से आप अगर इस बुक से पढ़ते हो राजपाल सिंह से, तो आराम से आप 23 से 24 क्वेश्चन लगा लोगे आराम से, ठीक। और अगर जीएस की इस बुक को फॉलो करो प्लस स्पीडी करंट अफेयर्स की फॉलो करते हो तो आप आराम से 16 15 16 क्वेश्चन यहाँ पर अटेम्प्ट कर जाओगे, 17 18 भी आराम से आप अटेम्प्ट कर सकते हो, बढ़िया स्कोर रहा तो। 2019 में जीएस में मेरा 19 क्वेश्चन का स्कोर था, 25 में से 19 का स्कोर था, तो आप भी आराम से कर सकते हो। मैं बिल्कुल नॉर्मल लेके चल रहा हूँ। तो 25 दूनी 50 और 25 या पिछहत्तर, पिछहत्तर पाँच अस्सी और 10 नब्बे, यानी कि 90 का स्कोर आपका यहाँ पर बन रहा है। और अगर आप 90 का स्कोर लिया हो तो भाई पोस्ट मिलती है एसएसएफ, ठीक, बेहतरीन पोस्ट है। तो आपको क्या करना है कि इन सारी चीज़ों को दिमाग से हटा के कि यार 5 महीने हो गए क्या तैयारी हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, फॉर्म वगैरह कब आएंगे, इन सब चीज़ों को दिमाग से निकाल के भाई फॉर्म 10 दिसंबर से आएंगे, वैकेंसी जितनी भी आओ हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमें चाहिए एक सीट, हमें क्या चाहिए, एक सीट चाहिए। उस एक सीट पे काम करना, कितनी वैकेंसी आएगी कोई मैटर नहीं करता, बस टारगेट रखना कि math में चाहिए 25 में 25, रीजनिंग में चाहिए 25 में 25, हिंदी में चाहिए 25 में 25, और जीएस क्या है कि जीएस के अगर तुम 15-16 भी अटैम्प्ट कर आगे तो स्कोर जाएगा 90 टू 95, ठीक है। और बहुत बेहतरीन स्कोर बैठता है, आपको मिलेगी कौन सी पोस्ट, एसएसएफ। जो स्ट्रीम आपने देखा ssc gd 2023 का, उसे क्या है कि कंप्लीट करो। फार्म 60 से 70 लाख पर ईयर भरे, मतलब हर वैकेंसी में भरे थे, इस बार भी इतने भरे जाएंगे, लेकिन कोई मैटर नहीं करता।
मैटर है पेपर के लेवल पे आप उसे किस हिसाब से हैंडल कर कर रहे, किस बुक से आप पढ़ के जा रहे, ठीक है। जितनी बुक मैं सजेस्ट करा, इन बुक से सिलेबस में एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला। आप डीपली इन्हें पढ़िए, डिटेल में पढ़िए, बार बार पढ़िए, ठीक है। अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है, इस वक्त को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करिए और आप क्या है कि जो वर्दी का सपना देख रहे हैं भाई वो पूरा होगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ जितना एनालिसिस आपको बताया है कंप्लीट जो समझ में हो आया होगा, और अगर समझ में आया होगा तो आप क्या करिएगा कि हमारी वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। जय हिंद सभी को, धन्यवाद, थैंक यू.